Hello everyone, welcome back to my channel. So I hope कि आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे और आप अपने एग्जाम की प्रिपरेशन भी बहुत अच्छे से कर रहे होंगे। तो आज का जो हमारा टॉपिक है वो है Aesthetic Characteristics of Plants. इसकी फर्स्ट वीडियो हमने आपको प्रोवाइड कर दी है। I want to tell you something कि देखिए हम लोग के चैनल पे, आ, अभी ScienceWaali के चैनल पे आप लोगों को रोज़ पाँच बजे five P M in the evening आप लोगों को वीडियो प्रोवाइड की जाती है जो कि Aesthetic Characteristics of Plants की वीडियोस होती हैं। ठीक है, मंडे, वेडनेसडे एंड फ्राइडे ये तीन दिन आपको रोज़ पाँच बजे वीडियो मिल जाएगी Aesthetic Characteristics of Plants की। ओके, तो आपको कुछ नहीं करना है, बस रेगुलरली लॉयल्टी के साथ वीडियोस को फॉलो करना है। आपके सभी के सभी सिलेबस यहाँ पे कंप्लीट करा दिए जाएंगे, इतना हलवा क्लियर किया जाएगा हर एक टॉपिक की आपको एग्जामिनेशन में कोई भी दिक्कत नहीं होगी। ओके, तो चैनल पर न्यू होंगे तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, प्लेलिस्ट चेक करिए जा करके, डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक करिए, बहुत सारी चीज़ें वहाँ से आपको मिलेंगी जो कि आपको एग्जामिनेशन को एकदम हलवा क्लियर बना देंगी। ठीक है, तो थोड़ा सा डिस्कशन हम क्लास फर्स्ट का यहाँ पे कर देते हैं जिससे आपको थोड़ा इजी हो आगे समझने में। ठीक है, तो हमने क्लास वन में ये पढ़ा था कि Aesthetic Characteristics of Plant, ठीक है, जिसमें हमने प्लांट्स के एस्थेटिक कैरेक्टरिस्टिक देखे थे और वो एस्थेटिक कैरेक्टरिस्टिक फोर थे। कितने थे? फोर एस्थेटिक कैरेक्टरिस्टिक्स के बारे में हमें पढ़ना है, जो कि है आपका फर्स्ट जो हमने पढ़ लिया है ऑलरेडी, हमने इंट्रोडक्शन एंड जो फॉर्म है उसकी वीडियो पहले ही पढ़ ली, मतलब वो टॉपिक हमने पहले ही फर्स्ट वीडियो में पढ़ लिया है। ठीक है, तो प्लांट के चार एस्थेटिक कैरेक्टर्स आप लोगों को बताए गए हैं, that is texture, ठीक है, ये तो फॉर्म हो गया, then texture, then आपके साइज एंड then colour. ठीक है, ये चारों मिलकर के एक एस्थेटिक व्यू डिसाइड करते हैं किसी भी लैंडस्केप का, किसी भी गार्डन का। ठीक है, तो जिसमें से हम लोग ना we are done with the form. Okay, ये हमने बहुत अच्छे से आपको क्लियर कर दिया कौन से प्लांट्स लगाने हैं, क्या प्रॉपर्टीज़ है, क्या इसमें आता है, सब कुछ हमने आपको बता दिया है। बहुत ज़्यादा कंटेंट दिया है तो आप लिख सकते हो, अच्छा खासा नोट्स बना सकते हो। अब हम लोग बात करेंगे टेक्सचर, साइज़ एंड कलर की। I don't know कि ये वीडियो कितनी लंबी जाएगी, बट हम यही कोशिश करेंगे कि आज पढ़ा दे ज़्यादा से ज़्यादा। अगर तीसरी वीडियो भी बनती है तो कोई दिक्कत नहीं है, हम इतना कंटेंट आपको इनफ देना चाहते हैं कि आप हंड्रेड परसेंट भी अगर आपको चीज़ें ना याद आए तो कम से कम एटी टू एटी फाइव परसेंट याद रहे और आप लिख के आ सको। ठीक है, तो आज हम लोग टेक्सचर के बारे में पढ़ेंगे। The second topic of Aesthetic Characteristics of Plant is texture, जिसमें सबसे पहले हम पढ़ेंगे कि एक्चुअली में what is texture. ठीक है, तो देखो भाई, जो तुम्हारा टेक्सचर है अगर हम उसको हिंदी में तुम्हें बताएं तो उसका सिंपल सा मीनिंग होता है बनावट। ठीक है, किसी भी चीज़ की बनावट को हम बोलते हैं कि ये टेक्सचर है। तो प्लांट का टेक्सचर मतलब कि पौधे की बनावट। आप मान लो कि आप एक गार्डन बना रहे हो, ठीक है, अपने दिमाग में व्यू रखो कि आप एक गार्डन बना रहे हो, तो आप अब पौधे की बनावट पे ये डिसाइड करोगे कि हमें कौन सा पौधा कहाँ पर अरेंज करना है। ठीक है, ये आपको डिसाइड करना है। तो पहले थोड़ा पढ़ लेते हैं कि जो टेक्सचर है मतलब बनावट है, refers to how coarse और fine the overall surface and individual leaves of the plant feel और लुक। ठीक है, परसीव्ड विजुअल टेक्सचर।
मतलब ये कि देखो यहाँ पे दो टर्म है, मतलब ये कि यहाँ पर दो टर्म है। सबसे पहला तो टेक्सचर हमने बता दिया बनावट, देन एक अनदर टर्म है क्वार्ट्स, ठीक है। क्वार्ट्स मतलब क्या होता है? क्वार्ट्स मतलब होता है खुरदुरा, ठीक है, आप ऐसे समझ सकते हो कि खुरदुरा, ठीक। अब देखो ये जो खुरदुरा है, अब आप ये डिसाइड करो कि जो प्लांट है वो दिखने में कैसा है भाई, उसकी बनावट कैसी है, क्या वो थोड़ा सा रफ है, खुरदुरा टाइप में है, या फिर फाइन, मतलब एकदम ही डिसेंट और एकदम ही उसके जो स्ट्रक्चर्स हैं वो एकदम क्लियरली विजिबल है, बहुत ही सुंदर है, ऐसा वाला स्ट्रक्चर है, या फिर मीडियम है कि क्वार्ट्स और फाइन के बीच वाला है, ठीक है। तो ये जो बनावट है ये आप डिसाइड करोगे कि आपको कैसे गार्डन में अरेंज करना है, ठीक है। तो आपको पता चला कि हमने प्लांट के फॉर्म तो पढ़े ही, लेकिन प्लांट के अगर हम टेक्सचर पढ़ेंगे तो वहाँ पर भी हम देखेंगे कि कुछ प्लांट्स जो होते हैं वो क्वार्ट्स टेक्सचर के होते हैं, कुछ मीडियम टेक्सचर के होते हैं और कुछ फाइन टेक्सचर के होते हैं, ठीक है। लाइक फॉर्म, ठीक है, जैसा हमने फॉर्म पढ़ा, a variety of texture provide interest and contrast to the landscape. Landscape बोलो, गार्डन बोलो, कुछ भी बोलो, ठीक है। तो जैसे कि हमने फॉर्म को देखा था कि उसने गार्डन में अगर हम एक अरेंजमेंट अकॉर्डिंग टू फॉर्म करें कि प्लांट का फॉर्म कैसा है उसके अकॉर्डिंग करेंगे तो वो चार चाँद लग जाएगा हमारे गार्डन में। वैसे ही अगर हम टेक्सचर को अगर टेक्सचर को ध्यान रखते हुए एक गार्डन को बनाएँ तो फिर आठ चाँद लग जाएँगे, ठीक है। तो एक तरीके से जो हमें क्या करना है, पूरी तरीके से गार्डन या लैंडस्केप जब हम बना रहे हैं तो हमें उसमें extra beauty and charm provide करना है by our, uh, using the aesthetic, uh, characteristic of plant, ठीक है। हम एस्थेटिक कैरेक्टर यूज़ करेंगे प्लांट्स का और अच्छे से अच्छा गार्डन बनाने की कोशिश करेंगे। तो टेक्सचर भी एक बहुत अच्छा, uh, मतलब, uh, प्लांट का कैरेक्टर है जिसका आप यूज़ करके बहुत ही एक अच्छा दृश्य जो है वो बना सकते हो, ठीक है। Texture can be found in, uh, the foliage. अब फॉलिएज लीव्स होती हैं उसमें भी आप देख सकते हो, ठीक है, उसका भी टेक्सचर आप देख सकते हो। फिर फ्लावर्स का टेक्सचर देख सकते हो, जो ब्लेड्स प्रेजेंट होती हैं प्लांट्स में उसका texture, bark of the plant की कैसे बार्क बन रहा है, ऊपर की जो छाल है उसको देख करके आप सोच, आ, मतलब टेक्सचर डिसाइड कर सकते हो। एज वेल एज दी जो आपकी ब्रांचिंग पैटर्न होती है ट्रीज़ की उसका भी टेक्सचर देख करके आप डिसाइड कर सकते हो। The size and shape of the leaf are often determine the perceive texture of the plant. सबसे ज़्यादा हम टेक्सचर के लिए क्या यूज़ करते हैं कि हमें सबसे ज़्यादा ये देखना होता है कि कौन सी लीफ का कौन सा टेक्सचर है, मतलब कि हमारी पत्तियों की कैसी बनावट है, ये चीज़ें हम ज़्यादा ध्यान में रखते हैं जब हम कोई भी गार्डन या लैंडस्केप को तैयार कर रहे होते हैं, ठीक है। नाउ देखिए टेक्सचर कितने टाइप के हो गए, ये तो आपको रट ही गया होगा कि एक होता है क्वार्ट्स जो कि थोड़ा सा खुरदुरा आपको दिखाई देगा, अभी प्लांट दिखाएँगे तो आपको समझ में आएगा, ठीक है। तो क्वार्ट्स टेक्सचर में जो प्लांट्स होंगे उनकी लीफ आपको थोड़ी सी टेढ़ी मेढ़ी दिखाई देगी, ठीक है, एकदम टेढ़ी मेढ़ी दिखाई देगी। मीडियम क्या होगा, नॉर्मल, ना ज़्यादा डेफिनेट स्ट्रक्चर, एकदम क्लियर स्ट्रक्चर, ना ज़्यादा रफ स्ट्रक्चर, ठीक है। लेकिन फाइन में क्या होगा, फाइन मतलब एकदम क्लियर स्ट्रक्चर, मतलब आपको हर एक चीज़ बाकायदा दिखाई देगी, इतनी फाइन टेक्सचर होती है, ठीक है, बनावट होती है। तो ये तीन आपको याद रखना है कि टेक्सचर कितने टाइप के हैं, coarse texture, medium texture and fine texture. Coarse texture के जो लीफ होंगे कुछ ऐसे होंगे, ठीक है, सी थोड़े से ब्रॉड शेप की इनकी लीव्स होंगी। मीडियम टेक्सचर अगर आपको पहचानना हो कि तीन प्लांट आपके सामने रख दिया जाए एंड आपको बोला जाए कि आप इसमें से coarse, medium and fine texture के प्लांट्स को डिफ्रेंशिएट कर दो, तुम्हें कुछ नहीं करना है। लीफ पे जाओ, लीफ देखो, जिसकी लीफ थोड़ी सी लंबी चौड़ी दिखाई दे, गो फॉर it, वो क्वार्स टेक्सचर है, ठीक है। उसके बाद अगर उससे थोड़ी सी छोटी दिखाई दे, उस क्वार्स से छोटी दिखाई दे तो वो मीडियम टेक्सचर है, और जो एकदम ही छोटी छोटी दिखाई दे और डिटेलिंग दिखाई दे वो क्या हो जाएगा, फाइन टेक्सचर हो जाएगा, ठीक है। ये आपके तीन प्लांट्स के लीफ के बेसिस पे आप क्या कर सकते हो, टेक्सचर का डिसीजन ले सकते हो, ठीक है। देखो कुछ एग्जाम्पल्स हैं, कुछ प्लांट्स हैं, जैसे कि देखो ये भी टेढ़ा मेढ़ा तुम्हें प्लांट दिखाई दे रहा होगा, सी दिस वन इज टेढ़ा मेढ़ा एकदम लीफ, ठीक है। तो ये क्या है, फाइलोडेंड्रॉन है। फिर ये भी आपने बहुत ज़्यादा देखा होगा, ये तो मेरे घर में ही है एगेवे, ठीक है। यहाँ पर इसके ऊपर ना ऐसी स्पाइंस होती हैं, ठीक है। फिर ब्रेमिलियॉड ये भी है, ये भी आपने बहुत जगह घरों में देखा होगा। फिर हॉली फार्म एंड हाइड्रोजिना, तो ये जो है ना, ये आप पाम भी लगाया जाता है। पाम भी क्या है, एक क्वार्ट्ज टेक्सचर का प्लांट है, क्योंकि इसकी बार्क में, बार्क भी आप देखते हो वो भी बहुत टेढ़ी मेढ़ी अजीब सी होती है, और लीफ जो होती हैं वो फॉलिएज लीफ होती हैं, और इसी वजह से इसको क्वार्ट्ज टेक्सचर में रखा जाता है, ठीक है। तो ये जो टेक्सचर्स के प्लांट्स होते हैं ये क्या करते हैं, हमारे आई को होल्ड करके रखते हैं, अट्रैक्ट करते हैं, और अपनी नज़र, मतलब एक होता है ना कि नज़र ही नहीं हट रही थी, तो नज़र नहीं हट रही थी, ये वाला लाइन आपको क्वार्ट्ज टेक्सचर के लिए यूज़ करना है, ठीक है। मिडिल जो टेक्सचर होता है उसमें कुछ प्लांट्स लगाए जाते हैं जिनका नाम है, एक मिनट, ठीक है, एगापेंथस, कैमेलिया, ठीक है, दिस वन इज कैमेलिया। फिर पिटोस्पोरम, ठीक है, पिटोस्पोरम, विब, विब्रियोनम और यूनोमस, ठीक है, दिस वन इज यूनोमस। तो ये देखो आप, ये ये जितने भी आप प्लांट देख रहे हो, ये इनके पैटर्न आपको समझ में आ रहे हैं, बट उतने भी नहीं समझ में आ रहे हो, मतलब आप समझ रहे हो ना ज़्यादा कॉम्प्लेक्स है ना ज़्यादा सिंपल है, बीच वाला चीज़ है। तो आप क्वार्ट्स भी नहीं बोल सकते हो इसको, आप फाइन भी नहीं बोल सकते हो, ये फाइन भी नहीं है, ये क्वार्ट्स भी नहीं है, क्योंकि लीव्स इसकी ब्रॉड नहीं है, लेकिन ये मीडियम में रखी जा सकती हैं, ठीक है। ये देखो, ये इनमें वाइन्स भी आती हैं, ठीक है, ये भी याद रखना। अब देखो यहाँ पर जो प्लांट यूज़ किए जाते हैं फाइन टेक्सचर के लिए वो फर्न होते हैं, ठीक है, दिस वन, ये फर्न ये यूज़ किए जाते हैं। फिर Japanese maple, this one is Japanese maple. Vines, ठीक है, ये जो है ये वाइन्स यूज़ किए जाते हैं। जूनिपर, ठीक है, जूनिपर एंड फाइन नीडल। आपने ये वाले प्लांट्स ज़रूर अपने घर में देखे होंगे, ठीक है, जिसको आप मोर पंख बोलते हो। तो ये किस में आते हैं, फाइन टेक्सचर में आते हैं, क्योंकि उसके आप जा कर के देखो वो प्लांट का आपको हर एक स्ट्रक्चर बाकायदा पता चलेगा, कोई डेंस नहीं है, बाकायदा उसको पता चलेगा कि कौन सा लीफ कहाँ से गया है, कौन सा पैटर्न कहाँ से गया है। तो ये कौन से टेक्सचर में आता है, फाइन टेक्सचर में आता है, ठीक है। अब देखो यहाँ पर एक गार्डन हम आपको दिखा रहे हैं, तो मैं बताओ कि आपको कौन सा क्वार्ट्ज टेक्सचर नज़र आ रहा है, कौन सा मीडियम टेक्सचर नज़र आ रहा है और कौन सा फाइन टेक्सचर नज़र में आ रहा है। आप हमें देख करके बहुत ईजिली बता सकते हो। हमने पहला ही आपको कैरेक्टरिस्टिक बताया था कि जहाँ पर भी आपको ब्रॉड लीफ दिखेंगी, चौड़ी लीफ दिखेंगी, तो वो वाली प्लांट्स किस, किस में आएंगे, क्वार्ट्ज टेक्सचर में आएंगे। जैसे कि ये देखो इनकी लीव्स कितनी बड़ी है ना, सी, तो ये वाला जो पैटर्न है आपका ये क्या है, ये आपका क्वार्ट्ज टेक्सचर है। ये कौन सा टेक्सचर है, क्वार्ट्ज टेक्सचर है, ठीक है। उसके बाद बताओ फाइन टेक्सचर क्या तुम्हें कुछ दिखाई दे रहा है? फाइन टेक्सचर दिखाई दे रहा है। अब ये भी देखो, this one is also coarse texture. Okay let me देखो, ये वाला, ये वाला देखो, ठीक है। अब यहाँ पर तुम्हें ये वाला जो पार्ट है ये क्वार्ट्ज टेक्सचर दिखाई दिया, फिर बीच में जो है ये मीडियम टेक्सचर है, ये भी मीडियम है। लीफ क्या है देखो ना, लीफ इतनी बड़ी है ना, लीव्स यहाँ पर जो छोटी छोटी ये वाली फाइन देखो ना इतनी बड़ी, मतलब इतनी छोटी है, ठीक है। तो ये मीडियम हो गया, ये मीडियम क्वार्ट्ज हो गया, ये फाइन टेक्सचर हो गया, ठीक है। ऊपर वाले ये देखो, ये क्योंकि डिटेलिंग पता चल रही है, और यहाँ पर भी ये नीचे जितने हैं ये एक एक आपको दिखाई देंगे, ऐसे ग्रासेज जो है वो एक एक दिखाई देंगे, ठीक। तो ये फाइन टेक्सचर हो जाएँगे। और मीडियम में आपको वही फिर से अगेन कि ना क्वार्ट्ज की तरह दिखाई देंगे ना फाइन की तरह, तो हम इन्हें मीडियम टेक्सचर बोलेंगे। See this one is medium texture, this is fine texture, ठीक है, this is medium, this is medium coarse दोनों है, ये भी मीडियम क्वार्ट्ज दोनों है। फिर यहाँ पर आपको ये वाला जो है वो फाइन टेक्सचर दिखाई देगा, ठीक है। तो ऐसे करके आप डिफ्रेंशिएट कर सकते हो। Now properties पढ़ लेते हैं टेक्सचर की। क्या होती है प्रॉपर्टीज़? क्वार्ट्ज टेक्सचर जो होते हैं उनके कुछ प्लांट जो होते हैं वो हाई विजुअल वेट के होंगे, ठीक है, और टेक्सचर्स के होते हैं उनका लो विजुअल वेट होता है। अब आप इसको ऐसे याद कर सकते हो कि जो क्वार्ट्ज टेक्सचर है वो जो होता है ना उसकी लीव्स क्या होती हैं, बहुत लंबी लंबी बड़ी बड़ी होती हैं। तो आप इसको याद ऐसे रख सकते हो कि ये इनका वेट क्या होगा, ज़्यादा होगा, तो हाई विजुअल वेट। और ये जो है फाइन जो लो विजुअल वेट है उसमें फाइन की बात करें तो छोटी छोटी लीफ पाई जाती हैं, तो इनका वेट क्या होगा, छोटा होगा, कम होगा। तो आप इसको याद कर सकते हो कि फाइन टेक्सचर के जो प्लांट्स होते हैं उनका लो विजुअल वेट होता है, ठीक है। Now second है high contrast, high colour contrast can highlight texture contrast and make plants appear to have a coarser texture. अब यहाँ पे बोला जा रहा है कि मतलब आप समझ रहे होगे कि हाईलाइट करने के लिए, मतलब जितना प्लांट्स को आप क्वार्ट्ज टेक्सचर वाले जितने प्लांट्स होते हैं वो बेसिकली हाईलाइट करने के लिए ज़्यादा यूज़फुल होते हैं, ठीक है। थर्ड है the texture of a plant can depend on its surrounding. जो टेक्सचर होता है प्लांट्स का वो अपनी सराउंडिंग के ऊपर ही आ, मतलब निर्भर रहता है। A medium texture plant can look coarse when surrounded by a fine texture plant. समझ में आ रहा है? मतलब ये कि अगर एक मीडियम टेक्सचर वाले प्लांट्स को हम ले आकर के प्लांट कर दें किसके सराउंड में, ठीक है, इसको चारों ओर से घेर दें हम फाइन टेक्सचर वाले से, तो आपको यही लगेगा कि ये जो मीडियम वाला है वो क्या है, वो क्वार्ट्ज है, ठीक है। तो मतलब कैसा टेक्सचर है प्लांट का ये आपके सराउंडिंग्स पर भी डिपेंड करता है। अगर आप बहुत सारे फाइन टेक्सचर के प्लांट्स के बीच में मीडियम टेक्सचर लगा दोगे तो आपको लगेगा कि ये जो मीडियम है यही क्वार्ट्ज टेक्सचर है, ठीक है। या फिर फाइन Fine when surrounded by coarse texture plants. या फिर आप जो मीडियम टेक्सचर वाला प्लांट है उसको बीच में लगा करके खूब सारे क्वार्स टेक्सचर वाले प्लांट से सराउंड कर दोगे तो आपको यही लगेगा कि जो मीडियम वाला है वो फाइन टेक्सचर है। तो समझ में आया कि आपका जो टेक्सचर होता है प्लांट का वो सराउंडिंग के ऊपर बहुत ज़्यादा डिपेंड करता है। ओके, फोर्थ है texture change the, uh, changes with the season when plant loses their foliage and produces large fruit and flower. अब ये बोल रहा है यहाँ पे कि टेक्सचर क्या होता है, सीजन दर सीजन चेंज होता है, ठीक है। कैसे मौसम की वजह से चेंज कैसे हो रहा है, मान लो कि किसी प्लांट का, अ, ग्रोइंग ए, मतलब जो ग्रोथ हो रही है, जो डेवलपमेंट हो रहा है उसमें, ठीक है, वो आपके अप्रैल या मार्च में हो रहा है, तो उस टाइम जो उसकी लीव्स होंगी वो छोटी-छोटी होंगी। तो ये तो अभी फाइन टेक्सचर इसका पता चल रहा है ना, अभी तो ये फाइन टेक्सचर में है, पर बाद में तीन चार महीने बाद आप देखोगे कि इसकी लीव्स बहुत ब्रॉड हो जाएंगी, बड़ी हो जाएंगी, तो ये किस टेक्सचर में चला जाएगा, क्वार्स टेक्सचर में चला जाएगा, समझ रहे हो। तो ये जो मौसम होते हैं, जो सीजन्स होते हैं, ये भी बहुत ज़्यादा डिफाइन करते हैं किसी भी प्लांट्स के टेक्सचर को। Texture can vary with the size of the plant, the form and the density of the foliage. तो हाँ, प्लांट के साइज पे डिपेंड करता है, मतलब वेरी कर सकता है, और फॉर्म के, अ, अ, बेसिस पे और डेंसिटी के बेसिस पे, ठीक है। नाउ सिक्स्थ है the perceive texture of plants can also changes with the distance from the plant. Plant that are coarse close up can look fine texture from the distance. यही बात है, टेक्सचर मतलब प्लांट की बनावट पे डिस्टेंस का भी बहुत ज़्यादा फर्क पड़ता है, ठीक है। तो ये सब डिसाइड करके तब आपको कोई भी गार्डन या लैंडस्केप आपके लिए बनाया जाता है। अब इसके बाद आगे हम लोग टेक्स ये एस्थेटिक कैरेक्टर्स के बाद हम लोग पढ़ेंगे गार्डन्स के बारे में, ठीक है। English garden, Italian garden, Persian garden, Japanese garden, Indian garden, इन सभी के बारे में पढ़ेंगे। तो वहाँ पर जो गार्डन्स बनाए जाते हैं इन सभी का ध्यान वहाँ पे रखा जाता है कि हमें कौन से टेक्सचर का यूज़ करना है, हमें कौन से फॉर्म का यूज़ करना है, या हमें कौन से साइज़ या कलर का यूज़ करना है, ठीक है। तो ये सब कुछ इतनी ही ईजिली कुछ नहीं बन जाता है, बहुत मेहनत करनी पड़ती है उसके पीछे। सेवेंथ क्या है, bold colours increase the contrast and make any texture appear coarser while muted colour. हाँ, ये बात भी सही है कि बहुत जो भड़कीला कलर है अगर आप उसको लगा देते हो और मतलब छोटा ही प्लांट बहुत भड़कीला कलर का हो और एक बड़ा प्लांट बहुत लाइट कलर का हो, तो भी जो आपका छोटा प्लांट है वो जल्दी आंखों को अट्रैक्ट करके अपनी तरफ खींच लेगा और हमें लगेगा कि ये क्वार्ट्ज प्लांट है। तो कलर का भी बहुत ज़्यादा डिफरेंस पता, मतलब यहाँ पे फ़र्क पड़ता है, तो आप ये भी लिख सकते हो। एर्थ है, to make space feel, uh, smaller, place the coarser texture along the outer peri-, uh, perimeter and the fine texture closer, closest to the viewer. मतलब ये यहाँ पर ये बोल रहा है कि स्पेस फ्री फील कराने के लिए, ठीक है, आपको क्या करना है कि आपको पहले लगाना है क्वार्ट्ज टेक्सचर, ठीक है। मान लीजिए, चलिए एक एग्जांपल देते हैं, एक सिनेरियो बनाते हैं कि यहाँ पर आप लोग, यहाँ पर व्यूअर आकर के बैठेगा, ठीक है, कोई भी टूरिस्ट है वो आकर के बैठेगा। तो आपको क्या करना है कि आपको यहाँ से ये आया और ये बैठा, मान लो ये जो भी है, ठीक है, ये ऐसे बैठा एक व्यूअर है, ठीक है। तो यहाँ पे अगर मान लो कि ये इस साइड देख रहा है तो सबसे पहले आपको पीछे एकदम बैकग्राउंड में आपको क्वार्ट्ज टेक्सचर वाले प्लांट्स को लगाना है, ठीक है। ये आप क्वार्ट्ज टेक्सचर वाले प्लांट्स को लगाओगे, फिर आप लगाओगे मीडियम वाले को, ठीक है, उसके बाद आप लगाओगे, उसके बाद फिर आप लगाओगे फाइन टेक्सचर वाले को, ठीक है। क्यों? क्योंकि जो क्वार्ट्ज टेक्सचर के जो प्लांट होते हैं उनकी जो लीफ होती हैं वो बहुत ब्रॉड होती हैं, ठीक है, बहुत ब्रॉड होती हैं, तो उसको यहाँ से ये लीफ भी दिख जाएगी और एक अच्छा फील होगा। मीडियम वाली क्या होती हैं, उससे छोटी होती हैं, ठीक है, मीडियम वाली उससे छोटी होती हैं, तो ये भी आपको दिखेंगी। और फाइन वाली सबसे छोटी होती है, इसीलिए हम उसका यूज़ आगे कर रहे हैं कि ये आपको सबसे पहले दिखाई दे। और अगर मान लो कि हम उल्टा कर देते, क्वार्ट्ज को पहले ला करके रख देते, तो क्या हमें पीछे के मीडियम और फाइन टेक्सचर्स के, आ, प्लांट्स दिखाई देते, क्या उनकी लीव्स दिखाई देती? तो फिर लगाने का फ़ायदा क्या है? तो अरेंजमेंट और पैटर्न जो है वो हमें जब Aesthetic Characteristics of Plants हम पढ़ते हैं तभी हमें पता चलता है, ठीक है। तो that's all about the today's video. आज हमने टेक्सचर कवर किया है। इसके बाद एक ही वीडियो में साइज़ एंड कलर, क्योंकि छोटे-छोटे टॉपिक हैं तो वो अगली वीडियो में हम साइज़ एंड कलर पढ़ लेंगे। हम लोगों ने फॉर्म कवर कर लिया, टेक्सचर कवर कर लिया, आगे भी बहुत सारी अमेजिंग वीडियोस आएंगी। तो आपको क्या करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है और शेयर भी करना है अपने दोस्तों के साथ, और ज़रूर कमेंट करिएगा कि इसके बाद कौन सा सेक्शन हम स्टार्ट करें। तब तक के लिए bye bye, take care, be happy. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.